दोस्तों, आप सभी के लिए एक Good News है। अगर आप लोग लोन लेके वहाँ पर ECS एक्टिवेट करके रखे हुए हैं तो आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि एक नया कानून आ चुका है। यहाँ पर मानो आप लोगों को लग रहा है कि ECS अगर एक्टिवेट है और आपके ऊपर केस कर भी देता है तो वहाँ पर आप लोगों को हैरेसमेंट होता है। और वो हैरेसमेंट क्या होता है कि आपको जो भी केस दिया जाता है वो लगभग आप जहाँ पर रहते हो उससे हजार से डेढ़ हजार किलोमीटर दूर देता है। अब यहाँ पर एक नया कानून आ चुका है जो कि आप लोगों के लिए एक बहुत ही बड़ा जो है Good News आप लोग बोल सकते हो। आप लोग सुनने के बाद थोड़ा सा रिलैक्स हो सकते हो। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को बताने वाला हूँ वो Good News आखिर है क्या। जुलाई में ही जो है ये Good News मिला है, ये जो भी नया कानून है वो लागू हुआ है, ऑल ओवर इंडिया में लागू हो चुका है। तो आप लोगों को सारा डिटेल्स बताने वाला हूँ, वीडियो पूरा ध्यान से देखिएगा एंड तक बिना स्किप किए हुए। दोस्तों अगर आप लोग नए हो, अभी तक सब्सक्राइब बटन प्रेस नहीं किए हो, तो सभी से मैं रिक्वेस्ट करूँ सब्सक्राइब बटन प्रेस करके बेल आइकन को जरूर जरूर प्रेस करें। इससे क्या होगा, जो भी लोन रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करूँगा इंस्टेंटली आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगा। दोस्तों मानो कि आप लोग लोन ले रहे हो और लोन में आपने ECS एक्टिवेट करा लिया है, ठीक है। ECS का मतलब इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस। इससे क्या होता है कि मतलब सुन के आप लोगों को पता चल रहा है कि इलेक्ट्रॉनिक क्लियरेंस सर्विस ऑटोमेटिकली जो है आपके बैंक अकाउंट से पैसा डेबिट हो जाता है। बहुत सारे लोगों को ECS के बारे में पता भी नहीं है आखिर ECS होता क्या है, लेकिन आप लोगों को बता दूँ ECS जो भी है ये क्या होता है, चेक की तरह ही काम करता है। चेक क्या करता है काम, अगर मानो कोई भी आप लोन लेने जाते हो, personal loan हो, कोई भी ईएमआई हो, तो देखिएगा सबसे पहले वो एक चेक लेता है कंपनी के नाम से, ठीक है। उस चेक में जो पहला ईएमआई होता है उस अमाउंट को जो है लिखते हैं, तीन चार ये के चेक जो है ले लेते हैं उस अमाउंट के थ्रू। तो तीन बार चार बार जो है उसी चेक से आपका पैसा जो है, जो भी पैसा डिडक्ट होता है वो पैसा काट लेता है। तो उसी से जो है बैंक से वो ईएमआई को कनेक्ट करवा लेता है। बार बार उसी चेक को जो है बार बार प्रोसीडिंग करवाते हैं और आपका जो भी लोन का अमाउंट होता है वो एक मंथ के जो भी डेट होता है उसी डेट में जो है ऑटो डेबिट हो जाता है। तो उसी तरीके से ECS भी है, ECS भी जो है ऑटोमेटिकली वहाँ पर आपके थ्रू एक ओटीपी के थ्रू एक परमिशन ले लेते हैं कि आपका बैंक अकाउंट हमारे बैंक से, मतलब जो भी उनके अकाउंट है उनसे लिंक करवा देते हैं। और मानो कि पंद्रह तारीख को आपको ईएमआई का डेट पड़ गया, तो उसी पंद्रह तारीख को आपका ईएमआई जितना भी रहेगा वो पैसा आपके बैंक अकाउंट से ऑटोमेटिक कट जाएगा। इसके लिए आप लोगों को बैंक में सफिशिएंट बैलेंस जो है रखना पड़ता है। अगर मानो इनसफिशिएंट बैलेंस है तो ECS bounce कर जाता है। हिट करेगा जब भी देखेगा कि आपका तीन हजार का ईएमआई है, आपके बैंक अकाउंट में दो हजार पड़ा हुआ है, तो तीन हजार अगर नहीं मिलेगा तो वहाँ पर हिट करेगा, तीन ही हजार रुपए अगर रहेगा तो वहाँ पर हिट करने पर वो पैसा काट लेगा। लेकिन देखा गया कि भाई तीन हजार से कम है तो वहाँ पर bounce हो गया। तो bounce होने पर यहाँ पर बैंक्स कंपनीज जो भी एनबीएफसी है वो कस्टमर के ऊपर ECS का bounce का केस लगा देता है, जो कि सेक्शन 25 इंस्टेंटली लगाता नहीं है। यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है सात आठ ईएमआई या फिर एक साल के बाद आपका जो भी ईएमआई bounce हुआ है, दस बारह ईएमआई bounce कर गए हैं आप लोग, तो तब जो है वो Court में जाके केस कर देता है सेक्शन 25। तो नया कानून क्या आया है आप लोगों को पता है कि सेक्शन 25 में अगर केस होता है तो घर पे समन आ जाता है। समन में देखने को क्या मिलता है, जो Court में जो भी पेशी होने वाला है या फिर जो भी केस हुआ है, जहाँ पर आप रह रहे हो वहाँ से हज़ार से डेढ़ हज़ार किलोमीटर दूर केस होता है। तो आप लोग समझो, हज़ार से डेढ़ हज़ार किलोमीटर दूर में अगर केस होता है तो वहाँ पर आप लोगों को जाने में आने में खर्चा तो बहुत ज्यादा होगा, ठीक है। साथ ही साथ जो है खाने पीने का खर्चा, रहने का खर्चा, क्योंकि भाई डेढ़ हज़ार किलोमीटर कोई सामने नहीं है, आपको जाने आने में ही दो तीन दिन का वक्त लग जाएगा, तो या फिर उससे भी ज्यादा लग सकता है, ठीक है। तो वहाँ पर और भी खर्चा होगा, एडवोकेट का फीस लेना देना पड़ेगा, और भी चीजें हैं, तो इससे जो है दस बारह हजार या फिर उससे भी ज्यादा जो है खर्चा हो जाएगा। या फिर मानो कि डेट में आप लोगों को बार बार डेट पड़ रहा है, एक महीने में दो बार डेट पड़ गया, हो सकता है, पड़ भी सकता है, ऐसा नहीं है कि हर बार जो है तीन महीना चार महीना बाद जो है डेट पड़ता है, कभी कभार जो भी होता है इंस्टेंटली डेट भी पड़ जाता है। तो यहाँ पर दिक्कत आप लोगों को होगा। अब यहाँ पर कानून के तौर से यहाँ पर Court ने फैसला लिया है, देख रहे हैं अभी के टाइम में chequebounce, जो भी ECS का bounce है, धड़ाधड़ केस जो है Court में जा रहे हैं, और इसके चलते क्या हो रहा है, बहुत सारे लोगों को दिक्कत हो रहा है। दिक्कत क्या हो रहा है, डेढ़ हजार किलोमीटर दूर जा रहा है और वहाँ पर जाके हैरेसमेंट भी हो रहा है, खर्चा भी हो रहा है, और इसी को बचाने के लिए यहाँ पर यह फैसला लिया है कि अब आप लोगों को Court में जाने की जरूरत नहीं, फिजिकल अपीयरेंस की जरूरत नहीं है। जी हाँ दोस्तों, bhartiya nay sanghita 2023 सेक्शन 228 के तहत जो है ये लागू हुआ है। ये जुलाई फर्स्ट जुलाई से ये लागू हो चुका है ऑल ओवर इंडिया कि अगर मानो आप लोगों के ऊपर केस करता है, अगर आप एडवोकेट हायर कर लेते हो तो एडवोकेट के थ्रू bhartiya nay sanghita 2023 के अकॉर्डिंग जो है जज को जो है एक एप्लीकेशन देना पड़ेगा कि फिजिकल अपीयरेंस जो है वहाँ पर माफी कर दिया जाए। तो यहाँ पर क्या होगा कि आपको वहाँ पर जाना नहीं पड़ेगा, फिजिकली आपको वहाँ पर अपियर करना नहीं पड़ेगा, आपका जो भी काम होगा वो एडवोकेट के थ्रू ही हो जाएगा, ठीक है। ये जो है Good News है। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मेरा जो भी है, मैं कोलकाता में रहता हूँ या फिर जो भी स्टेट में आप रहते हो उसी स्टेट में आपके ऊपर केस हुआ है, तो ये लागू नहीं होने वाला है। अगर मानो आप अदर स्टेट में हो, हजार डेढ़ हजार किलोमीटर दूर है, मानो कि आप कोलकाता में हो, केस कर दिया अहमदाबाद गुजरात में जाके, तो वहाँ पर आप लोगों को जाने की जरूरत नहीं है। फिजिकल अपीयरेंस का जो है यहाँ पर जरूरत नहीं है, जो भी काम होगा वो एडवोकेट करेगा आपके नाम से, वो एक्सेप्टेबल होगा। ऐसा नहीं कि आप नहीं गए तो आपके ऊपर जो भी Warrent Issue हो जाएगा, आपसे जो है कोई भी Warrent Issue होने वाला नहीं है। लेकिन आप लोगों को बोलना होगा एडवोकेट को कि मैं इतना दूर से आ नहीं सकता, आप एक एप्लीकेशन करो कि एग्जेम्पशन कर दिया जाए, ठीक है। फिजिकल जो भी अपीयरेंस है उससे मुझे माफ कर दिया जाए, यहाँ पर मैं फिजिकल अपीयरेंस नहीं दे पाऊँगा, इतना दूर रोज रोज जो है आना पॉसिबल नहीं है, तो वहाँ पर आप लोगों का फिजिकल अपीयरेंस जो है देना नहीं पड़ेगा। ये जो है Good News है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों ने सही सुना, ये न्यूज जो है ये कोई भी फेक न्यूज नहीं है, यहाँ पर आप लोगों को डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन हाँ, आप लोगों को पहला बार जो है, पहला बार जो भी आप लोगों को डेट पड़ेगा उस डेट में आपको जाना ही पड़ेगा। उस डेट में जाने के बाद जो एडवोकेट आपको हायर करना पड़ रहा है वो एडवोकेट हायर कर लीजिएगा, उन्हीं से बात कर लीजिएगा कि ऐसा ऐसा जो है नियम है, ठीक है। bhartiya nay sanghita 2023 सेक्शन 228, ठीक है, दो सौ अट्ठाईस, टू ट्वेंटी एट, तो इसके अकॉर्डिंग जो है यहाँ पर फ़िज़िकल अपीयरेंस जो है एग्जाम्पशन कर दिया है। यहाँ पर कोई भी दिक्कत आने वाला नहीं है आप लोगों को। पहले बार आपको जाना पड़ेगा, दूसरी बार से आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, जितना भी डेट होगा। सेटलमेंट अगर बोला जाए तो आप उनसे जो है जाके सेटलमेंट कर सकते हो, लेकिन बार बार डेट पड़ रहा है, आप लोगों को जाना पड़ रहा है, बेफालतू में जो है अपीयरेंस देना पड़ रहा है, तो वो जो है करना नहीं पड़ेगा, ठीक है। क्योंकि Court का जो भी फैसला होता है, जो भी डेट पड़ता है, वो बहुत लंबे समय के लिए खींचता है, ठीक है। मानो कि एक केस कर दिया, वो केस कब तक सॉल्यूशन मिलेगा वो किसी को नहीं पता। लगभग दो साल, पाँच साल, दस साल, बीस साल भी लग सकता है। कितना बड़ा बड़ा केसेस भी अभी भी चल रहा है, सौ साल हो चुका है, वो इंसान मर गया लेकिन भाई केस उनके नाम पे चल रहा है। ऐसा ऐसा सिचुएशन भी मैंने देखा है। तो यहाँ पर आप लोगों को बता रहा हूं कि आप लोगों को अब डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। अब जो है आप लोगों को देखने को मिलेगा सेटलमेंट का ऑफर अच्छे तरीके से मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों के ऊपर जो भी है ये धारा लग चुका है। अब जो है यहाँ पर आप फिजिकल अपीयरेंस अगर नहीं भी दोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब कंपनी आप लोगों को अच्छा खासा जो है सेटलमेंट का ऑफर देगा और केस भी जो है वहां पर विड्रॉ कर लेगा। आप लोग देखिएगा ये अभी नहीं तो क्या हुआ, कुछ दिन बाद से जो है आप लोगों को पता चल जाएगा। आप लोगों को ये कानून पता नहीं था लेकिन पता चल गया, अब उन लोगों को भी पता चलेगा भाई ऐसा ऐसा हुआ है, तो वो लोग जो है आप लोगों को जो भी है सेटलमेंट अच्छा खासा जो है ऑफर देगा। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो से आप लोगों को सही तरीके का जानकारी दे पाया हूं। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, दोस्तों के साथ भी शेयर करें, सब्सक्राइब बटन प्रेस करना ना भूलें। तब तक के लिए चलते रहो, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।